हेलो फ्रेंड, मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा Limitation Of Statistics. ये स्टैंडर्ड 11 economics CBSE classes है, ठीक है। इसमें हम लोग देखेंगे statistics का लिमिटेशन, मतलब कहाँ statistics का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि statistics के कुछ सर्टेन लिमिटेशन होते हैं, तो वन बाय वन हम लोग करके देखेंगे। तो पहला जो लिमिटेशन है, इसका सिर्फ न्यूमेरिकल फैक्ट पर ही लिमिटेड है, मतलब statistics का अध्ययन जो हम कर सकते हैं स्टडी केवल न्यूमेरिकल फैक्ट यानी क्वांटिटेटिव मैनर में कर सकते हैं। जब अगर क्वालिटेटिव एस्पेक्ट में आता है, मैनर में आता है, तो वहाँ statistics का हम प्रयोग नहीं कर सकते हैं। कहने का मतलब क्लियर है कि statistics का यूज या हम तभी कर सकते हैं जब हमारा ऑब्जर्वेशन का जो मेजरमेंट है वो न्यूमेरिकली हम कर सकते हैं, जैसे इनकम, एक्सपेंडिचर एक्सेट्रा। अगर बात होगी जब हमारा ऑब्जर्वेशन मिलेगा, हमें अगर मेज़र करना है स्टैटिस्टिकल डेटा, जैसे आप कह सकते हो ऑनेस्टी, ब्यूटी, क्वालिटेटिव मैनर में, तब वहाँ हमारा statistics का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो सेकेंड जो इसका मेजर लिमिटेशन है statistics का, वो है ये केवल स्टडी करता है एग्रीगेट का, ठीक है। अगर इंडिविजुअल आइटम का हम ऑब्जर्वेशन निकालेंगे उसका कोई सिग्निफिकेंस statistics में नहीं होता है। तो आप ये कह सकते हो कि ये स्टडी है केवल एग्रीगेट का, मतलब एग्रीगेट डेटा पर, एवरेज पर ही हम इसका वैल्यू जान सकते हैं। किसी भी इंडिविजुअल, मान के चलो एक्स का इनकम 2000 का ऑब्जर्वेशन किए, वाई का इतना, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है statistics में, ठीक है। इसके अतिरिक्त जो थर्ड आपका मेजर लिमिटेशन ऑफ statistics है, इसमें केवल होमोजीनस डेटा को ही कंसीडर किया जाता है। होमोजीनस मतलब एक समान डेटा को, हिटरोजीनस डेटा को इसमें कंसीडर नहीं किया जाता है, ठीक है। जैसे आप किसी मतलब सिटी का इनकम ले रहे हो, इनकम ऑफ ऑब्जर्वेशन, तो उस सिटी में जैसे आईएएस अफसर का ले रहे हो तो सिर्फ आईएएस अफसर का ही इनकम वहाँ होना चाहिए, ठीक है। होमोजीनस होना चाहिए, एक समान डेटा होनी चाहिए। इसके बाद जो तीसरा जो मेजर इसका लिमिटेशन है, वो स्टैटिस्टिकल जो भी रिजल्ट प्राप्त करते हैं हम एनालिसिस करके, तो उस वो जो ट्रू होगा केवल बेसिस ऑफ एवरेज पर, इंडिविजुअल वैल्यू पर, ऑब्जर्वेशन पर वो ट्रू नहीं होगा। यानी स्टैटिस्टिकल जो रिजल्ट होता है वो सही केवल बेसिस ऑफ एवरेजेस, क्योंकि statistics का मतलब ही है it is the study of aggregate value. इसके अतिरिक्त जो फिफ्थ मेजर जो लिमिटेशन है statistics का, विदाउट रेफरेंस Statistical result may prove to be wrong. अगर बिना रेफरेंस के, अगर लोगों से बिना पूछे हम डेटा को कलेक्ट करेंगे तो स्टैटिस्टिकल रिजल्ट हम जो लाएंगे वो रॉन्ग भी हो सकता है। जैसे सैम्पलिंग में हम लोग करते हैं कि कुछ पार्टिकुलर, जैसे पॉपुलेशन, जो statistics में किसी भी चीज़ को हम पॉपुलेशन कहते हैं, नंबर ऑफ यूनिट जिस पर हम निकालना चाहते हैं। सपोज that किसी फैक्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग किया गया बल्ब, तो वो टोटल नंबर ऑफ बल्ब जो मैन्युफैक्चरिंग किया गया है वो पॉपुलेशन हो गया, उसी में कुछ यूनिट का हम सैम्पलिंग करेंगे और उससे देखेंगे कितना बल्ब मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हुआ है नहीं है। तो बिना रेफरेंस के स्टैटिस्टिकल जो result may prove to be wrong, ठीक है। और ये डिपेंड करता है, जैसे हम आप कहीं इनकम का मतलब लेने गए या किसी बच्चे की संख्या लेने गए या कोई और पर्पस से आप इन्वेस्टिगेशन किसी भी पार्टिकुलर लोकेशन में कर रहे हैं, अगर वहाँ के लोग सही आपको इन्फॉर्मेशन नहीं देगा तो सही रिजल्ट जो स्टैटिस्टिकल जो रिजल्ट हम निकालना चाहेंगे वो कैसे सही होगा। यानी यहाँ बिना रेफरेंस के आप सही रिजल्ट नहीं पा सकते हैं। तो ये मेजर जो लिमिटेशन था statistics का, जो मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।